असलाम वालेकूम, आज हम बनाएंगे धनिये वाला गोश का पतला सालन, यह मैंने 750 ग्राम गोश ली हूँ, विद बोन ली हूँ, हड़ी वाला गोश ली हूँ, हड़ी वाले गोश का जायका और भी बढ़ जाता है, थोड़ा सा फैड भी है इसके अंदर, चर्बी वाला गो मेरी मां के हाथ का डिश मेरे में बहुता अच्छा खाना बनाते थे उनके हाथ का यह सालन हे, बहुत अवह टेस्टी और गोश बंता है चली है इसके लिए हम कुछ मसाले पहले बूहने यह मेंने एक पैन लेह, उसमें हम एक चममर्ज मर्के जीरा, और धनिया हलका हलका रोस्ट हो रहा है, मैं हाथ से कर रही हूं आप हाथ से मत किजिए, इसमें ये तिकड़ा रालचिनी का दाल रही हूं मैं ये पांस से छे लॉंग दालेंगे गे चार इसे पांच इलाइची दालेंगे और सारे मसालो को रुष् डेखेसो में आपकल गुरा। दोस्ट मनलेगे। 5 मिल्च स्वीस, 1 मिल्च पूर्फल शौप्ट का फूल बदैऑ लगुए। यह में हरा धनिया दाल रहे हूँ, एक मुठी यह देंद्धल के साहँ बहुत पतली है। यह भी हम ले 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 से थिक्निंग का काम करेगा फ्off, वह रहे सा समय हूँ तोला सा पानी आप देख सकते हैं तेल को अच्छे से हम गरम कर लेंगे तेल में हम दालेंगे यह दो से तीन तेज पत्ते दो प्यास को मैंने स्लाइस में काटे हूं यह दालेंगे और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे देखिए हमारे प्यास यह अच्छे से फ्राई हो गया है यह इसमें ह को अछे से हम पてाथ के साथ ढूनेंगे इसाम बिनालत शुल दालाdit टचा कर लड़ तक हमारे को पीसे थे तक हमारे बोष का कलर चेंज आदा चमच गरब मसाला पाउडर है एक चमच दालेंगे मिर्ची पाउडर इन सब को अच्छे से बूनेंगे आप इसे जरूर ट्राइग कीजिए यह हमारी पुरानी डिश है यह बहुत खुश्बुदार बनती है अगर आप इसे बनाएंगे तो आप खुद बोलेंगे आप जरूर ट्राइग कीजिए मसाले को हम अच्छे से इसमें बूनेंगे हमारा गोश भी बूने जाएगा हमारे मसाले भी बूने जाएंगे इसे धीमी आच करके हमें 5-6 मिनिट अच्छा बूनना है यह देखिए हमारा मसाला कितनी अच्छे से बूने गया है पुरा तेल पतला हमको चाहिए उतना हम इसमें दालेंगे पानी इसे अच्छे से मिक्स करेंगे इसका लिड बन कर देंगे एक विसल आने देंगे हम फास्ट पे और दीमी आच करके इसे 20 मिनिट तक हम पकने देंगे ताकि हमारा गोश टेंडर हो जाए देखिए इसे में अपने ही वि जरूर ट्राइ कीजिए अब इसमें हम दालेंगे हरा दनिया बहुत सारा और इसे दो मिनिट और पकने देंगे और इसे हम गर्मा गर्म अब सर्फ करेंगे इसे हम सर्फ करते हैं वीडियो आपको पसंद आती है मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो लाइक शेयर जरूर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कमेंड कीजिए दुआउ में याद रखिए अला हाफिस